आज मैं आपको आपके घर को ऑर्गेनाइज करने का बहुत ही बढ़िया आइडिया बताने वाली हूँ, यानी डीक्लटरिंग हम करेंगे। ये प्रोसेस सिर्फ एक दिन का नहीं है फ्रेंड्स, ये आपको हैबिट डेवलप करनी पड़ेगी। कौन सी चीज़ हमें घर में नहीं रखनी चाहिए, उससे नेगेटिव एनर्जी आती है, ये भी इस वीडियो में जानेंगे। तो let's start. Hello friends and welcome back to my channel. चलिए कुछ नया सीखते हैं और आज डीक्लटरिंग के बहुत ही बढ़िया टिप्स देख लेते हैं। डीक्लटरिंग के वजह से आपका जो घर है उसमें स्पेस हो जाएगी, ऑर्गेनाइज दिखने लगेगा और आपको अच्छा भी लगने लगेगा, यानी पॉजिटिव एनर्जी भी आएगी। सबसे पहले तो इस टाइप की बॉटल्स हमारे घर में दिखी जाती है। हम रखते हैं कि स्कूल में प्रोजेक्ट्स के लिए काम आएंगे बच्चों को। मैं रखती हूँ, मैं अपना कोई आर्ट क्राफ्टी में डीआईवाई करूँगी, ट्रैवलिंग पर्पस के लिए काम आएगा या किसी भी पर्पस के लिए। एक दो बॉटल रखने के सिवाय बाकी सारी बॉटल्स आप उठा के फेंक दे। घर में कुछ भी ऐसा ना रखे जो आप यूज़ नहीं कर रहे हो। इसके बाद फ्रेंड्स किचन के कैबिनेट्स है, तो इसमें भी मैंने काफ़ी ज़्यादा ऐसे डब्बे रखे हैं, स्पेशली मैंने आर्टी क्राफ्टी के लिए रखे हैं, या हम ऐसे रखते हैं कि किसी को कुछ देने के लिए ये जो डब्बे होते हैं आइसक्रीम वगैरह के, उसमें हम दे सकते हैं किसी को। तो ये सारा मैं उठा के फेंक रही हूँ, एक या दो रखे, बाकी सारा आप निकाल दे। इसी तरह से आपको डीक्लटरिंग करना होगा। मैंने ये डीक्लटरिंग कब समझा? जब हम हमारे खुद के घर में शिफ्ट हुए तो मैंने मेरे हस्बैंड को कहा, यार फर्नीचर तो हमने काफ़ी बनवा लिया है, बट मुझे ये थ्री बी एच के कम पड़ रहा है। तो मेरे हस्बैंड का फेस देख के मैंने ये रियलाइज़ किया कि हम बार बार घर तो नहीं खरीद सकते, बस हाँ हमें हमारी जो चीज़ें हैं जो हम यूज़ नहीं कर रहे उसे हमें डिसगार्ड करना यानी डीक्लटरिंग करना शुरू करना पड़ेगा। तो बस तभी मैंने ठाना, थोड़ा सा अपने ठंडे दिमाग से सोचा कि कैसे और कहाँ से शुरू करूँ, और मैंने ये शुरू किया। तो पाँच से छः महीने हो गए मुझे यहाँ आके, मैं धीरे धीरे सब चीज़ निकाल रही हूँ जो मुझे यूज़ नहीं है। जैसे ये बोल्स है, मेरे छो, बच्चे छोटे थे तब से है, और अभी मेरी फैमिली में कोई भी बच्चा छोटा नहीं है, सबके सब बड़े हो चुके हैं, तो मैं फाइनली उसे डिस्कार्ड कर रही हूँ। इस टाइप के मैट्स है, रोल्स है, इससे आप आपकी किचन को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, क्योंकि ये एंटी स्लिप होते हैं। ये मैंने आइकिया से लिया था, आपने हॉल वीडियो में देखा होगा। मेजरमेंट के हिसाब से कट करें और उसको आप सेट करें। अच्छा, इस टाइप के अगर रोल्स नहीं खरीदना चाहते हैं तो आप न्यूज़पेपर भी रख सकते हैं, बट न्यूज़पेपर में कॉकरोच वगैरह होने के चांसेस हो जाते हैं, इसलिए न्यूज़पेपर ना रखें। आप कोई प्लास्टिक रख सकते हैं आटे वगैरह का, या आप कपड़ा भी रख सकते हैं। तो न्यूज़पेपर या आप जो कार्डबोर्ड बॉक्सेस आते हैं उसको आप घर में ना रखें, उससे कॉकरोच वगैरह ज़्यादा हो जाते हैं। अभी ये जो छन्नी है मेरी, वो ज़्यादा स्पेस ले रही थी मेरे कैबिनेट में, तो मैंने यहाँ हुक लगा लिए हैं और इसको लटका लिया है, तो मेरा वो स्पेस बच गया। तो ऐसे स्मार्ट आप टिप्स आजमाएं और आपकी स्पेस बचाएं, और जो नहीं ज़रूरत की चीज़ वो आप फेंकें। देखिए, घर बार बार बड़ा तो नहीं ले सकते, बट वही घर में हम एडजस्ट करके रह सकते हैं। और बिलीव मी, मैं अब तक शिफ्ट होती रहती थी, तो अभी भी जब मैं आई तो मैंने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें रखी कि शायद हम कहीं और जाएंगे तो हमें काम आ जाएगा, बट फाइनली मैंने सोचा नहीं, अब मैं निकालूंगी।
जब जाना होगा तब के तब देख लेंगे। बट ये जो सारे रैक्स है जो मैं शिफ्टिंग के टाइम पे यूज़ करती थी वो सारे मैं अभी निकाल रही हूँ, हटा रही हूँ, क्योंकि इसकी वजह से काफ़ी स्पेस जा रहा था मेरे किचन में और मैं बहुत परेशान हो रही थी कि नई चीज़ ला रही हूँ उसे रखूँ कहाँ। एक नई चीज़ ला रहे हो तो दो पुरानी चीज़ को ज़रूर फेंकें और अगर चीज़ अच्छी है तो आप किसी को दे भी सकते हैं। जो आपके लिए काम की नहीं है वो किसी और के लिए काम की हो सकती है। अब चलिए कबर्ड्स की बात करते हैं। तो ये देखिए क्या बुरा हाल है, पंद्रह दिन हो गए हैं मैंने ये मेरे बेटे का कबर्ड नहीं चेक किया और इसने इतना यहाँ गंदा कर दिया है कबर्ड। अब बच्चों को लेकर ही मैं बच्चों के कबर्ड्स को ऑर्गेनाइज कर रही हूँ ताकि बच्चों में भी ये हैबिट डेवलप हो। वैसे ऋत्वी और रियांश दोनों ही अच्छी तरह से मेंटेन करते हैं अपनी चीज़ें, बट कभी कभी टाइम नहीं मिलने के कारण एग्ज़ाम होती है वगैरह तो ऐसा हो जाता है। इनफैक्ट हमारा खुद का भी कबर्ड कभी कभी ऐसा हो जाता है। तो सारी चीज़ों को हम चेक कर रहे हैं, छोटे हो चुके कपड़े उसे निकाल देंगे। ये देखिए सॉक्स सब, क्योंकि ये लोग अपने कपड़े खुद फोल्ड करते हैं धुले हुए, तो कभी-कभी हो जाता है ये अनऑर्गेनाइज, तो इसलिए आपको टाइम टू टाइम इसे करना पड़ेगा। साल में एक बार डिक्लटरिंग करोगे वो नहीं चलेगा। आप पंद्रह बीस दिन में एक जन के कबर्ड लेके बैठ जाइए, दूसरा रैक ले लीजिए, इस तरह से आपको करना पड़ेगा। और देखिए इतने सारे कपड़े और बुक्स वगैरह सब निकले हैं, खिलौने सारे मैंने रेयांश को बोल दिए जो नहीं यूज़ है वो निकाल दो। और देखिए जो आपको चीज़ ज़रूरत नहीं है वो किसी और की ज़रूरत हो सकती है, तो आप आपकी सिक्योरिटी गार्ड, आपके यहाँ मेड्स आ रही है या फ्लोर क्लीनर वाले आ रही है, उनको आप दे सकते हैं और आपके घर में से सामान निकलेगा, नेगेटिविटी निकलेगी। और ये देखिए कितना अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज हो चुका है और एकदम अच्छा भी लग रहा है और ख़ुद को एक अच्छा फील होता है कि यार ये से कबर छोटा नहीं पड़ रहा था, बट मैंने ही कुछ ज़्यादा ही ठूस के रखा था, ओवर लिमिट कर दी थी। तो एक नई चीज़ के बदले दो पुरानी चीज़ फेंके, ये मंत्रा आप ज़रूर याद रखें। तो यहाँ मैंने सारे कपड़े इस बैग में रख दिए हैं, तो मैं किसी को दे दूँगी क्योंकि ये सारे अच्छे हैं। अच्छा, अब आपको क्या घर में नहीं रखना चाहिए। देखिए बंद घड़ी हो वो बिल्कुल ना रखें, चाहे वो वॉल क्लॉक हो या घड़ी हो, बिल्कुल भी ना रखें। टूटा फूटा चीज़ को आप कभी भी जोड़ के उसका डीआईवाई ना बनाएं, वो भी घर में नेगेटिविटी लाती है, तो इस बात का ज़रूर ध्यान दें। चीज़ों को ऐसे ऑर्गेनाइज रखें कि चीज़ें आपको दिखे ही नहीं और आप उसको यूज़ ही ना करें तो उसका क्या मतलब है, फिर पड़े पड़े ख़राब हो जाती है, पैसे की बर्बादी हो जाती है। तो चीज़ों को अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज रखें। तो इसमें देखिए मैंने वॉलेट रख दिया है, चाबी रख दी है घर की, और ये देखिए पैसे कॉइन्स के लिए एक अलग से मैंने छोटा सा डब्बा रख लिया है। तो इस तरह से आप ऑर्गेनाइज करें। अच्छा, एक और चीज़ आप ऑर्गेनाइज के लिए यूज़ कर सकते हैं, वो है बैटरी रखने का ये डब्बा। ये मैंने काफ़ी टाइम पहले लिया था ड्यूरासेल का, और बाद में मैंने ले लिए थे ये रिचार्जेबल बैटरीज, क्योंकि बच्चे छोटे थे तो हर एक चीज़ में बैटरीज यूज़ होती है, खिलौने में है, एसी रिमोट है, टीवी रिमोट है, तो रिचार्जेबल बैटरीज यूज़फुल है फ्रेंड्स। बार बार आपको बैटरीज लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसके साथ चार्जर भी आता है। तो ये एवरीडे का मैंने लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स आप हर एक ड्रॉवर देखिए, ये आप रोज़ भी कर सकते हैं। एक चीज़ आप रोज़ लेके बैठे उसको ऑर्गेनाइज करें।
जो वायर्स है, उलझे हुए वायर्स, उसे कभी भी घर में ना रखें, वो घर में कलेश पैदा करते हैं, तो इस बात का ज़रूर ध्यान दें। जो उलझे वायर्स हैं, नॉन वर्किंग वायर्स है, या कोई अप्लायंस है आपके पास, या कोई गैजेट है, ये काम कर रहा है कि नहीं ये चेक करें, काम कर रहा है तभी घर में रखें, या तो फिर आप उसे डिस्कार्ड कर लें। अब तोरण भी हम हर दिवाली लेके आते हैं, बट पुराने तोरण क्या आप निकालते हो? नहीं निकालते हो, यही सोच के रखते हो कि हम बाद में यूज़ करेंगे, फिर अगले साल नया ट्रेंड आ जाता है। तो इस बार मैंने सोचा कि मैं तोरण भी निकालूंगी। मैंने नया तोरण लेके आया, आपने देखा है मेरे हॉल वीडियो में, और मैंने सब कुछ ऑर्गेनाइज करके एक अच्छे से बास्केट में रखा है, जिसमें नेट भी है, यानी हवा भी आती जाती रहेगी। और एक बात फ्रेंड्स, कभी भी घर में जूते आप ला रहे हो एक जोड़ी, जैसे दिवाली पे तो कपड़े जूते सब कुछ आता है, तो पुराने भी निकालिए ना, नहीं निकालेंगे तो जगह कैसे बनेगी उसके लिए। तो ये सारी बातें छोटी-छोटी है, वो आप ज़रूर करें और नोटिस, और फिर घर में साफ़ सफाई रखें। मैंने बहुत सारी चीज़ें इस बार निकाली है फ्रेंड्स, बिलीव मी, ऐसे ही आपको डिक्लेटरिंग करना होगा। ये काम एक दिन का नहीं है, आपको इसकी हैबिट डालनी होगी। नई चीज़ ला रहे हैं, पुरानी चीज़ जो नहीं यूज़ कर रहे हैं उसे डिस्कार्ड करें या किसी को दे दे। इस तरीके से ही आपके घर में जगह बनी रहेगी, स्पेस बनी रहेगी, घर ऑर्गेनाइज दिखेगा और डिक्लटरिंग प्रोसेस कंटिन्यू करते रहे, एक बार नहीं करना है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको आज का वीडियो, इन्फॉर्मेटिव था कि नहीं? तो प्लास्टिक्स है, कोई भी बर्तन है, सास को पूछ के आप निकाल दें अगर जॉइंट फैमिली में रह रहे, हिम्मत करिए और एक बार ज़रूर निकालिए। बंद घड़ी है या कोई ऐसी चीज़ जो आपने कभी भी यूज़ नहीं की, उलझे हुए तार है और जूते हैं, कपड़े हैं आपके, ऐसी सारी चीज़ आप निकाल दें जो आप यूज़ ही नहीं कर रहे हो। अगर आपने पिछले 2-3 साल से अगर उसे यूज़ नहीं किया है तो उसे डेफिनेटली आप निकाल दें, और कोई अच्छी चीज़ है तो किसी ज़रूरतमंद को दे। अप्लायंसेस भी आप ज़रूर चेक करें, और अगर एक चीज़ ला रहे हैं घर में तो आप दो पुरानी चीज़ को निकाल के जगह करें। यही है मंत्रा फ्रेंड्स डिक्लटरिंग का, और एक बार का नहीं हमेशा का। कैसी लगी ये वीडियो ज़रूर कमेंट करिएगा, कुछ नया सीखा कि नहीं ये भी ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.